बच्चा 0-2.5 है तो बच्चे का माइंडसेट बनाना है, बिलिप सिस्टिम बनानी है, बैल्यूस बनानी है, माइंडसेट, बिलिप सिस्टिम, बैल्यूस जिसे शायद आप संस्कार भी को, अब बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया ना तो उसको यह सीखाना है, what's the word? habits and rituals, habits पे मैं separate में एक तो घंटे का भाशन दूँगा अगर आपको चाहिए तो, किसी दिन, habit and ritual, तो screenshot ले ली है क्या show of hands प्लीज, यस ले ली है तो ग्रपया गुरूप में शेर करे, दन्यवाद आपका, thank you, बढ़िया, आप मेरा काम छोटा कर रहे हो, यानी बचा रहे हो मेर समय, तो habit and ritual क्यों बना नहीं, ध्यान से सुनना दोस्तों, पहले इंसान आदतों को बनाती है और फिर इंसान की आदते उसके लाइफ को बनाती है, पहले इंसान आदते बनाता है और फिर इंसान के आदते लाइफ को बनाती है, अब साड़े साथ साल से पहले ना बच्चा फिर भी थोड़ा बहुत माखी सुन लेता है हाया ना सारे साथ के बाद जैसे जैसे वो बंदरा की तरफ बढ़ रहा है उसमें वो एटिटूड आता है मैं हो ना कि दालागानी लग जाते हैं ममा अब तो मैं बढ़ा हो गया फिर भी तुम मेरे को बच्चे यह सा ट्रीट कर रही हूं है ना थोड़ा से टेंचन आएगा तो आके घुझ जाएगा ममा मेरी प्यारे ममा मेरा लाड़कर है ना फिर ऐसे ऐसे हाथ गुमा कि आप उसको ऐसे ऐसे करोगे वह आलग बात है बिच में उसको मूड़ा आ जाता है मैं बढ़ा हो गया है अब ध्यान से सुनिए दोस्तों कई सारे लोगों का चैलेंज है कि आपके बच्चे मोबाइल बहुत खेलते वगरा होगा चालेंज स्क्रीन का चालेंज होगा गुस्वा करता है यह चालेंज होगा है इस पर मैं सेशन लेने वारा हूँ आपके पिछली बाली बैच को धन्यवाद दीजी आप थैंक्यू प और संटिफिकली मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा सब कुछ है तो आगे बढ़ते हैं तो यह जो हैबिट से क्या यह जो हैबिट से इनको बेड़ करने का काम शुरू करना है साड़े साथ के बाद तुरंत देयन जेसे इस बॉपने अपको नूछेंट्री में से वापस आना पड़े तना कि एग्जाम्पल बादो क्या एग्जाम्पल हम ऑ sweetie what मीजोपना से जाना है एग्जाम्पल की तोर पर मॉंबइ मुनबइबए सब तो आदो पिर काम करना द्यान से अब तक तो मैंने मार्त की नहीं की एकडमिक पर्फॉममेंस की नहीं कि वो जोरूरी है राध में बाद में बताओं का कैसे करना हैं करना है तो सबसे पहले बात होती है है विट्स रिचुल बिल्ट करने हैं है करने यस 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 शौप एंड तो फिर से एक बार आपको स्क्रीन पर दिखाता हूं कि क्या मुद्द है और हम गड़ी के जैसा चलेंगे एक दो तीन चार पांट छे साथ नव दस दस ही घंटों का क्लॉक है सबसे पहले नहीं है है सबसे पहले तो भी और गणाइज वाट्यों को बछे को पहली यादर डालने पड़ेगी और नवनाइज रहने की हो मतलब क्या और मैं सुल्च थे जरुब करें महीए अब्र है अब वंडर्फुल एप्रिशेट बहुत अचेंज पुटा है एक वर जोर दा टाली आप सब के लिए अमेजिंग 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 अरे कंजू सी ना करो समीता मैं ताली बजा दो खुद के लिए तो बजे नहीं है ना डिपाली मैं का वीडियो हैं हो गया है य यह उमर के बच्चे के लिए ना बींग अर्गनाइस का मतलब होता है टी टी ए टी टी ए क्या बोला मैंने टी टी ए टी टी का मतलब क्या होगा है इने गैसे इस और द्यान से सुनने मेरी बात को अगर आपका बच्चा टी टी मैनेज करना सीख लेया और और अर्गनाइस करना सीख लेया ना तो आपके किना मेजोर्टी ऑफ दे चैलेंजेज जो है आपके वह कंट्रोल में आएंगे तो क्या आप जाना चाहोगे टी टी क्या है यस कुछ लोग लिख भी रहे तो बहुत अच्छा है टाइम टेबल टास्क वाव वन्डरफू टाइम टू टाइम टू टाइम टू डैश आइसा क सही तरिके से एक मारपदर्शक बनके एक रोल मॉडल बनके बच्चों को सिखाना तू और अगर आप भगवत गेता के श्लोक से चलो या नीशा जर्व भूता नाम यस्या जागरती सही अमी अस्या जागरती भूतानी साह नीशा पश्चते मुने मतलब क्या बताएं जब स अगर आप यह उमर में बच्चे को जल्दी उठने का रिच्वल शुरू कर दो अब कहीं सारे लोग बोल रहे हो सर हमें पसा रहे हो गया मनीमत में बच्चा तो उठेगा तब जब उसको उठाने वाला उससे पहले आदा गंदा उठेगा ना अब ध्यान से सुनना आज सुबह का फाहें वीडियो देखना कलका देखना मेरे दूनों बेटी आती ही उसमें सब्सक्राइब करती है और में एवरिटिंग करना पड़ेगा रॉल मोडल बनना पड़ेगा तो सबसे पहली बात है जल्दी उठाने वाले रिच्वल में आजाओ तैम टेबल प्लान करना है यानि सुबह-चुबह उठना है पांतजस मिनिट में करना है इसका इसका पैदा मखं़ून समझने लगेगा अब सबना इसक जवरूरी है अधर्स बच्चे क्या होते है इसके अभी बच्चे का श्रकशन न क्या है पता है। प्रेन डेवलैप्मेंट है तो कब या है पहले वाले पार्ट मैं तो प्वेंट क्या है अंडर डेवलोप्मेंट ब्रेन है ना तो वो किसी एक्टिविटी में कितना टाइम डाल रहे हुँ उनको पता नहीं चलता ज्यान से सुनने यह सोशल मेडिया वाला प्रेशर उसी वज़े से आता है और एक है दोस्तों के साथ गपे यह सबकता या जी बच्चे को पता ही नहीं चलता कब दो डहे तीन गंड़े निकल गए यह या न? आपको भी लगता हूँ आwor या यह ना न? चोई फैंस के अगर लगता है तो अगर आपको लगता है तो आप आपको बच्चपन भूल चुके हो आपने भी तो यह किया है ना तो बच्चे के दिमाग में अगर टाइम का सही वैल्यू आने लगे और साधे साल की बाद बच्चा समझ सब्सक्ता है इसको अगर सही वैल्यू आने लगे ना तो बहुत बढ़िया पार्ट वन पार्ट टू ध्यान से सुनना टी पहला क्या था टाइम दूसरा टी है थिंग्स यानि वस्तुए चीज़े उसकी वस्तुए अब ध्यान से सुनना बच्चे को पता होना चाहिए कि उसकी जो भी ओनर्शिप की चीज़े है उसके नोट बुक है पेंसिल है बुक्स है उसका कपड होगा वाटेवर खेलने की चीज़े वगेरा वगेरा उसको ना उसकी ओनर्शिप देनी है वाट्स दवर्ट और उसको जिम्मेदारी लेके ना देरे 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 उसको capable बनायना है कि उसको ठीक से रखे ठीक सो संबाले और ज्यादा चले अब ध्यान से सुनना यहां पर वो 388 वाला वो करिश्मा का क्या कहते वो फियांसे नहीं बनना है हर चीज पर प्राइस टैक इतने की थी इतने की थी है इस जू इतने की थाइस्टर रुपे वगेरा वो नहीं कि प्राइस टैक लेके नहीं गुलना है और भचों बच्चों को शीज economics करना बहुत फायदे होंगे बहुत थान पधपेर पछेए तो बच्चे इसे रखेंगे हरा समगुद को द्वैंसिल समगर थेखेंगे धियान तो मेरी उनको लाइफ टाइम मदद करने वाली अब तीसरी चीज द्यान से सुना तीसरी चीज अब अगर यह आप जल्दी शुरू करो तो बहुत फायदे में रहोगे तो यह भी काइदा है जल्दी शुरू करोगे तो फायदे में रहोगे तो यह भी काइदा है जल्दी शुरू करने वाली जल्दी शुर अब energy management क्या होता है और कैसे सिखाने मैं example से बताता हूं how many of you have experienced कि कई बार आपका बच्चा है ना important काम के वक्ती थक जाता है या बोर हो जाता है हाई आना शौर फैंट्स इस रूख के दो तीन हाथ उठें नहीं है या तो उन्होंने मेरी बात सुनी नहीं या फिर उनको लग रहा है शायद मैंने देखा नहीं या फिर उनका बच्चा ऐसा नहीं करता तीन में से एक से यह और तीनों केस में मही से हुँ है आना अब यह क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ बच्चे उनकी इनर्जी करना उसको किसी ने सीखा है नहीं तो बच्चा जाता है खेलने जाता है पूरा थक खार के आ जाता है अब लेट जाएगा सो जाएगा अब तो इसको इनर्जी कहां से मिलेगी दोस्तों आर यूटिक मापाट तो बच्चे को इनर्जी मैनेजमेंट भी सिखाना पड़ीगा एक्जामपल में रहां से बता सुनों मैं आपको सुनाता हूं और मैं आपको एक ग्राफ भी दिखाता हूं लेट सीया क्या मेरे पास को आप है कि यस एक्जामपल के तोर पर जब मैंने मैं की बात की थी ना तो मैंने आपको यह चार्ट दिखाया था याद है आपको अब यह वाड़ी स्मार्ट है दिख रहा है गया यह भागता हुआ गड़का अब ध्यान से सुनना दो तरह के बच्चे होते कुछ बच्चे ह जल्डाबन धराइ जिनके अनर्जी बहुट ज्यादा है तो यह बच्चों को क्या करना पड़ता है स्ट्टडी करने से पहले थाकाना पड़ता है तो चाहिसे कौल कि सुमाने में हमारे रिटा बच्चें जाते थे तो वापस ब हैध्लिया आजक Hearts कर देंуд भी आ है मेरी कि रिचार्ज हो जाओ जैसे रिचार्ज होती थी उसको बोलता था एक घंटा पढ़ाई करो फिर जो करनाई करो क्लियर कि अब दूसरी वाली मेरी बेटी है ना हाय ओन एनरजी वो तीन सवा तीन बज़े भी आएगी तो यह दोड़ते हुए आएगी यस यस पापा पापा ममी ममी अब आपकी जानकारी के लिए मैं रोज बच्चों को छोड़ने और रिस्यू करने के लिए घर पे रहता हूं अब उसको अगर आपने दोपेर को सुला दिया जान से सुनना ये एनरजी वाली को तो पता चला पूरी रात सारे घर को स्टोरिय सुना रही है दादी सुन ममी सुन पपा सुनो पड़ोसी सुनो आर यू इसको जैसे ही स्कूल जाते है ना मैं इसको और ज्यादा थकता हूं उसको बोलते हूं बेटा थोड़ा सा खेलते हैं मस्ती करते हैं अब जब थोड़ी सी उसकी एनरजी डाउन होंगे तब जाके वो 20 मिनटे एक जगा पर बैटके बढ़ाई करेगी आर यू गेटिंग मैं पॉर्ट है अना शौ फैंट्स प्लीज अब जानता हूं ये दो में अब दियान से सुनना एक्जांपल के तोर पे एनरजी मैनेजमेंट इस लाइक फैनांस मैनेजमेंट हें help level business दिन का बचेट अलग-अलग होता है कि मैंने के पहले 20 दिन का फचेट तो याइस शर्मा जी कहा चले कौन सी मुवी कौन सी शोपिंग । कौन से मॉल और आहित दिनों में शर्मा जी क्या चल रहा है लो ख़ाने का शोच रह ँण घर में कीजनीक आते हैं यस और यस अब ध्यान से जुनिए आखरी दस दुनों में आप क्या करते हो सिर्क प्रायरिटी वाली चीज़े पहले करते हो हाँ या ना प्रायरिटी वाली चीज़े मैंनेज कर रहे हैं अब ध्यान से सुनिए जिसके पास अगर सबकुछ अबंदस में तो तो कैसे भी खर्चा करें चलेगा है पर इमेजिन कि किसी को पास इनर्जी कम है या पैसा कम है और वो पहले क्या कर रहा है मौल का प्लैन कर रहा है अली बाग की बीच पे जाने का प्लैन कर रहा है और फिर सोच रहा है घर का बाड़ा देंगे यह मैं देंगे बच्चे की फिस बरेंगे तो चलेगा क्या अब ध्यान से सुनना, साड़े साथ साल का बच्चा है, जैसे आठ साल की तरफ जा रहा है, आठ वा बटे आ रहा है, उसका सेलेग्रेशन की बात चल लिए उसको यह सिकाना है, दीरे दीरे, सिकाना मतलो भाष्चन नहीं देना, आपको उसके पैटर्न की स्टड़ी करनी पड कि बटा, मानलो आपका बच्चा जल्दी ठक जाता है, तो उसको अपनना पड़ेगा, तेरी को जितना खेलना है खेल, बट मैं चाहते हूँ पहले तो यह काम कंपेट कर बाद में खेल, केल के आने के बाद वो काम नहीं करने वाल, और मानलो दूतरा वाला बच्चा है, जो जाएंगे, बट वो थोड़ी सी बूल जाती उसकी, फिर उसको 20 मिनिट बेटा था हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ, अभी यह तो प्राइमरी लेवल पे हो गया, है ना, विवेक जी, हैपर एक्टिव चाहिल्ड कुछ नहीं होता, अब फेक कंसेप्ट है, there is nothing called as हैपर एक् एक्टिविटी दी तो उसको हाइपर बोलने वाले हम कौन है, अरे किसको पता है, रविंद्र जड़जा हो, उसको हाइपर एक जगा पर बिटाने की प्रबंध कर रहे है, therapy दे रहे है, क्रपया दूर रहे है, ऐसे शब्दों से, ओके और मैं इन सब चीजों में ट्रेंड ह किसी जमाने में यह सब बिजनेस में ने किये है, तो I know how it works, जाहन से सुनिए, हाइपर एक्टिव नहीं, highly energetic बोली है, अगर highly energetic है, तो क्या करेंगे, तोड़ा सा थकाएंगे, फिर study को बिठाएंगे, हाया ना, या फिर कही सारे बच्चे हमारे पास है, घर में फुटबॉल बुक लेके घुम रहे हैं, इधर से उदर, इधर से उदर, बॉल के साथ खेल रहे हैं, बीच में ऐसी बॉल दिवार को मान रहा है, एक लाइन पढ़ रहा है, देखे ना, यह से ना, मुले, एनरजी जादा है, तो यूटिलाइस करेंगे ना, यार, हाइपर एक्टिव ले तो इसको बोलते पेशन्ट को लाओ, और कोन पेशन्ट, I am a healthy body with a minor challenge of some छोटा मोटा फ्लू, है ना, बड़िया क्या बताते पेशन्ट को लाओ, डिक्लेर कर दिया, you are a patient, फिर यह भी पेशन्ट जेता, और डॉक्टर साथ, तो कल शाम से ना, कोड़ा ला, अभी डॉक्टर तो आपको मैं बताता हूं, स्क्रीन इनका सेशन मैं लूँगा, तीन प्रॉपर तीन सेशन लूँगा आपको, पूरे प्रॉब्लम के एंसर दे दूँगा, मेरी शमता के अनुसार, है ना, तो there are no hyperactive child, there are child with high energy, moderate energy and relatively low energy, it's okay, आपने भी तो आपके घर में लोग देखे, बे तो पहले वालों को किसी tourist, company का manager बना देंगी, वो जाके लोगों को दुनिया घुमा देगा, पाहड़े घुमा देगा, और दूसरे वालों को ना, office desk पे बिटाएंगे, पोल रिशिव करने को, hello, how are you, उसके लिए energy नहीं लगती, are you getting my point, है ना, तो, yes, अब मैंने comment को off कर द जो, no one can focus on two things at a time, इस मुद्धे में रहिए, आगे पड़िए, चलो, तो अगले point के तरफ जाते है, अगले point,